Good morning all of you. We are going to study lesson 10 मुहावरे। बच्चों, आज हम मुहावरे जो विशेष अर्थ बताने वाले होते हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। मुहावरा अरबी भाषा का एक शब्द है जिसका अर्थ है अभ्यास या बातचीत। मुहावरा शाब्दिक अर्थ से भिन्न अर्थ प्रकट करता है। जब कोई वाक्य या वाक्यांश अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विलक्षण अर्थ को प्रकट करे तो उसे मुहावरा कहा जाता है। अर्थात अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ बताने वाले वाक्यांश मुहावरे कहलाते हैं। इसका प्रयोग भाषा को सुंदर और प्रभावशाली बनाने के लिए किया जाता है। इसे एक उदाहरण से भी समझा जा सकता है, जैसे पेट में चूहे कूदना। इसका सामान्य अर्थ है पेट के अंदर चूहों का कूदना, लेकिन मुहावरे में इसका विशेष अर्थ बताया गया है भूख लगना। पेट में चूहे कूदना अर्थात भूख लगना। इसी तरह से दूसरा एक मुहावरा है मक्खियाँ मारना। इसका सामान्य अर्थ है मक्खी को गिन गिन कर मारना, लेकिन इस मुहावरे का विशेष अर्थ है बेकार बैठे रहना। तो चलिए अब हम इस पाठ में कुछ मुहावरे और उनके अर्थ को जानते हैं। भाषा को सुंदर प्रभावशाली बनाने के लिए मुहावरों का प्रयोग होता है। कुछ मुहावरे और उनके अर्थ इस प्रकार हैं। पीठ थपथपाना, इसका अर्थ है शाबाशी देना। दौड़ प्रतियोगिता में प्रथम, प्रथम आने पर दादाजी ने संजय की पीठ थपथपाई। आंखें दिखाना, यह एक मुहावरा है, इसका अर्थ है गुस्सा होना। मेरे शैतानी करने पर पिताजी जब आंखें दिखाते हैं तो मैं शांत हो जाता हूँ। उल्लू बनाना, इस मुहावरे का अर्थ है मूर्ख बनाना। अमर बहुत समझदार है, उसे उल्लू बनाना इतना आसान नहीं है। दिन रात एक करना, कठोर परिश्रम करना। परीक्षा में अच्छे अंक पाने के लिए दिन रात एक करना होता है। आँखों का तारा, बहुत प्यारा। रोहन अपनी माता पिता के आँखों का तारा है। चलिए अब हम कुछ मुहावरे और उनके अर्थों को जानते हैं। हाथ बटाना, इसका अर्थ है मदद करना। अंगूठा दिखाना, इस मुहावरे का अर्थ है मना कर देना। कान पकड़ना, इसका अर्थ है अपनी गलती न दोहराना। नौ दो ग्यारह होना, भाग जाना। फूला ना समाना, इस मुहावरे का अर्थ है बहुत खुश होना।
आँख लगना, सो जाना। दांतों तले उंगली दबाना, आश्चर्यचकित होना। हाथ मलना, इसका अर्थ है पछताना। घी के दिए जलाना, खुशियाँ मनाना। छाती से लगाना, बहुत प्यार करना। हवा से बातें करना, इसका अर्थ है बहुत तेज़ दौड़ना। मुँह में पानी आना, इस मुहावरे का अर्थ है लालच करना। पानी पानी होना यानी लज्जित होना। हाथ पैर मारना, बहुत प्रयत्न करना। आँखों का तारा, बहुत प्यारा होना। मोती पिरोना, बहुत सुंदर लिखना। आग बबूला होना, बहुत गुस्सा होना। आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना। नाक में दम करना, बहुत परेशान करना। दाल में काला, इस मुहावरे का अर्थ है गड़बड़ होना। चेहरा खिल उठना, इस मुहावरे का अर्थ है प्रसन्न होना। कान भरना, इसका अर्थ है शिकायत करना। मुँह की खाना यानी हार जाना। ईद का चाँद होना, कभी कभी दिखाई देना। घोड़े बेच कर सोना, निश्चिंत होना। तो इस पाठ में आपने देखा कि मुहावरों का विशेष अर्थ होता है और विशेष अर्थ बताने वाले वाक्यांश ही मुहावरे कहलाते हैं। चलिए अब इस पाठ में आए अभ्यास को हम पढ़ते हैं। दिए गए वाक्यों में मुहावरों के नीचे रेखा खींचिए। इस वाक्य में जो मुहावरे हैं उसके नीचे रेखा खींचनी है। समय बीतने पर हाथ मलने से क्या फ़ायदा? इस वाक्य में मुहावरा है हाथ मलना। दूसरा, अध्यापिका के कक्षा से बाहर जाते ही बच्चों ने आसमान सिर पर उठा लिया। इस वाक्य में मुहावरा है आसमान सर पर उठाना। तीसरा, परीक्षा समाप्त होने के बाद रमन घोड़े बेचकर सोया। इस वाक्य में मुहावरा है घोड़े बेचकर सोना। चौथा, तरह तरह की मिठाइयाँ देखकर जिया के मुँह में पानी आ गया। इस वाक्य का मुहावरा है मुँह में पानी आना। पांचवा, प्रतियोगिता में प्रथम आने पर अंकुर का चेहरा खिल उठा। इस वाक्य में मुहावरा है चेहरा खिल उठना। आगे दिए गए मुहावरों को उनके अर्थ से मिलाना है। अंगूठा दिखाना, मना कर देना। पानी पानी होना, लज्जित होना। घी के दिए जलाना, खुशियाँ मनाना। मोती पिरोना, बहुत सुंदर लिखना। आँखें दिखाना, गुस्सा होना। आगे दिए गए हैं, दिए गए मुहावरों से वाक्य पूरे किए।
पहला, अनुज घर के कामों में माँ का हाथ बटाता है। दूसरा, कुत्ते को देखकर बिल्ली नौ दो ग्यारह हो गई। तीसरा, मयंक को कुछ खाने को दो, उसके पेट में चूहे कूद रहे हैं। चौथा, कक्षा में मॉनिटर बनने पर दादी ने मेरी पीठ थपथपाई। पांचवा, कुर्सी पर बैठे बैठे कमला की आँख लग गई। तो बच्चों, इस पाठ में ये अभ्यास आपको बुक में फिल करना है। Thank you.